नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर इंडिया के leading study YouTube channel wifistudy पर। मेरा नाम है Akash Chaturvedi और मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं दोस्तों एक बार फिर से अपने वही session 10 बजे, जहां पर हम लोग करते हैं reasoning का High Level Mock Test, जो कि आपके SSC railway के सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल होने वाला है। डेली क्लास का टाइमिंग दोस्तों नोट कर लीजिए, जिसको नहीं पता 10 बजे session होता है। High Level Mock Test का मतलब दोस्तों reasoning का वो लेवल जहां पर हमें जो एग्जामिनेशन में वो ऊंचे लेवल के, ऊंचे दर्जे के जो क्वेश्चंस आते हैं दोस्तों, जो काफी दिक्कत करते हैं काफी स्टूडेंट्स को, उनको दोस्तों हम यहाँ पर लगाने वाले हैं, उनको सभी को सेशंस को हम करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए गाइस शुरुआत करते हैं session का बिना किसी डिले के। एक बार सभी दोस्तों वीडियो को थम्स अप मार दीजिएगा, अगर आपने वीडियो को अभी तक शेयर नहीं किया तो शेयर कर दीजिएगा, वीडियो को अगर आपने अभी तक दोस्तों लाइक नहीं किया तो एक बार सभी लोग लाइक भी कर दीजिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं, आइए शुरुआत करते हैं session का। सबसे पहले दोस्तों आपको मैं बताना चाहता हूं, ये अपना टेलीग्राम ग्रुप रहेगा, ठीक है, Akash Chaturvedi ऑफिशियल के नाम से, जहां पर हम लोग दोस्तों सारी की सारी पीडीएफ, क्लास के लिंक्स वगैरह सब कुछ आपको यहां पर मिल जाता है। आगे दोस्तों यहां पर बताना चाहूंगा SSC रेलवे का अगर आप बेसिक से पूरा का पूरा पढ़ना चाहते हो, सो गाइज अपना जो थ्योरी बैच है वो शुरू होने वाला है, सभी लोग इसको नोट कर लो। थ्योरी बैच में दोस्तों हम लोग यहाँ पर 25 अगस्त से बैच शुरू करने वाले हैं और इस थ्योरी बैच को शुरू करेंगे हम लोग दोपहर 12 बजे, ठीक है। इसमें मैं आपको पूरा का पूरा reasoning कंप्लीट 30 के 30 टॉपिक जो आपका पूरा सिलेबस है वो कंप्लीट कराने वाला हूं, शॉर्ट ट्रिक, कॉन्सेप्ट और दोस्तों सारी के सारी चीजें जो भी आपको यहाँ पर लगेंगी, मतलब जो भी एग्जाम में लगेंगी, ठीक है। और आपको ऑल सब्जेक्ट भी मिलने वाले हैं, सारे टीचर्स भी आपको मिलने वाले हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी के लिए एक बहुत ही बेहतरीन सा ऑफर भी है। अगर आप Unacademy पर दोस्तों Subscription लेना चाहते हैं, सो आप लोगों के लिए अभी एक ऑफर है कि अगर आप लोग दोस्तों Unacademy पर Subscription लेते हैं तो जैसा कि आपको पता है दोस्तों कि CHATUR10 कोड यूज करके पहले तो आपको 10% का बेनिफिट होता था, बट अब दोस्तों आप लोगों को 30% का बेनिफिट है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इस कोड का इस्तेमाल करते हैं तो आपको 30% का पूरा पूरा यहाँ पर डिस्काउंट मिलने वाला है, प्लस अपने कॉइन्स वगैरह जो भी आपको Unacademy से मिलते हैं वो लगा दें तो और भी एक्स्ट्रा डिस्काउंट हो जाएगा। सो दोस्तों यहाँ पर CHATUR10 कोड से आपको पता है कि भाई डिस्काउंट तो मिल ही जाएगा, बाकी आपका दोस्तों 30% का यहाँ पर ऑफ भी होने वाला है। ये जो ऑफर है ये दोस्तों इसकी लास्ट डेट है 26 अगस्त, फिर से बताना चाहता हूं 26 अगस्त इसकी लास्ट डेट है और अपना जो दोस्तों बैच आ रहा है वो आ रहा है 25 अगस्त से, ठीक है। तो आप लोग पहले दिन से ही क्लासेस शुरू कर सकते हो, कोशिश करिएगा 25 तारीख से पहले Subscription लेने का, ठीक है। आगे चलते हैं गाइस, यहाँ पर सभी लोग प्लीज Subscription ले लेना टाइम पे जब भी आपको लेना हो। प्लस पे आपको जाना है, Subscription की बटन दबाना है, कहां से लोगे कैसे लोगे तो मेरे टेलीग्राम ग्रुप पर आ जाओ, वहां पर लिंक दिया हुआ है, उस पर क्लिक करके आप डायरेक्ट ले सकते हो, या फिर Unacademy एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लो, वहां से भी आप एक साल दो साल का जो भी आप कोर्स चाहते हो वो ले सकते हो। आइकॉनिक Subscription लोगे तो उस पर और बेटर है कि भाई यहाँ पर दोस्तों आप लोगों को जो है हार्ड कॉपी नोट्स आपके घर पे अवेलेबल हो जाएंगे, ये सारी फीचर्स हैं इसके अंदर आप लोग देख सकते हो। रेज हैंड के फीचर के माध्यम से आप लाइव क्लास में अपने टीचर से बात कर सकते हो, बात करके भी आप अपने डाउट्स को सॉल्व कर सकते हैं।
अच्छा दोस्तों यहाँ पर डेली फ्री क्लासेस के टाइमिंग नोट कर लो भाई। डेली आपका पांच बजे और छह बजे डेली फ्री क्लास तो होता ही है एसएससी रेलवे के लिए, दोनों के लिए। रेलवे का दोस्तों एक्सपेक्टेड जो पेपर है वो हम छह बजे करा रहे हैं। अब आप सभी के लिए दोस्तों एक इंपॉर्टेंट खास बात है, उसको सुन लो सब लोग ध्यान से। ये देख पा रहे हो आप सभी लोग, देख ही पा रहे होगे, ऑब्वियस सी बात है। यहां पर दोस्तों अगर आप ध्यान से नजर डालो तो आप लोगों को बड़ा ही कुछ अच्छा सा दिख रहा होगा। क्या दिख रहा है? बोले सर हाँ दिख तो रहा है बड़ा अच्छा सा। दोस्तों सिटिंग अरेंजमेंट एंड पजल की क्लासेस शुरू होने वाली हैं आपकी कल से। कब से? कल से। इसको नोट कर लो भाई सभी लोग, कल से, ठीक है, कल से होगी और ये बिल्कुल फ्री क्लास रहेगी। अभी मैं इसको दो बजे अनअकैडमी पर स्टार्ट करने जा रहा हूं कल से। सिटिंग अरेंजमेंट पजल दोनों चीजें पढ़ेंगे, किसके लिए? rrc group d के लिए, ठीक है। तो group d लेवल का पढ़ेंगे। और जैसे ही दोस्तों यूट्यूब की टाइमिंग, यानी यूट्यूब पर जैसे ही टाइमिंग कंफर्म हो जाती है wifistudy चैनल पर, मैं आपकी ये जो क्लास है दो वाली, इसको wifistudy पर यानी कि यूट्यूब पर इसको ट्रांसफर कर देंगे, अपन लोग इसको वहां पर ले आएंगे। लेकिन जब तक दोस्तों अभी टाइमिंग फिक्स नहीं हो पा रहा है थोड़ा सा, तब तक मैं नहीं चाहता कि आपका पेपर निकलता जाए, पता चला डेट निकलती जाए और हम लोग का दोस्तों कहीं ना कहीं पर दिक्कत हो जाए, है ना। काफी दिन चले जाएंगे तो फिर वो भी नहीं है। टाइमली हम लोग सारी चीजों को पढ़े तो मुझे लगता है ज्यादा, शायद ज्यादा बेटर है। इसको प्लीज सभी लोग नोट कर लेना। अगर नोट कर लिया तो एक बार थम्स अप मार दो। मैं कह रहा हूं भैया जिसका group d का पेपर नहीं भी है वो भी आ जाओ भाई, एसएससी रेलवे बैंकिंग किसी में भी आ गया, आएगा तो है ही, आपको पता है। तो आप सभी लोग मुझे एक बार थम्स अप करके बता दो ये चीज क्लियर हो गई कि नहीं हो गई, कि अभी भी इसमें कोई डाउट है। ये बिल्कुल फ्री क्लास है, कल से दो बजे से ये क्लास आपकी होगी अनअकैडमी पर, बिल्कुल फ्री क्लास। और इसका लिंक कहां मिलेगा? इसका लिंक आपको दोस्तों मेरे टेलीग्राम पर मिल जाएगा, ठीक है। तो सभी लोग टेलीग्राम पर आ जाना और टेलीग्राम पर इसका लिंक दो बजे का आपको मिल जाएगा। दो बजे से पहले आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना कल। समझ में आ गया सभी को? ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। सो गाइस चलिए इस कोड का यूज करके आप लोग Subscription वगैरह ले सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। जितने लोग भी दी गई जानकारी से सहमत हैं एक बार भाई थम्स अप मार दो सभी लोग, फटाक से स्टार्ट करते हैं। आइए सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने। अब पूरा का पूरा जो फोकस है वो क्लास पे रखिएगा। टाइमर हमने लगा दिया है, High Level Mock Test शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा। चलिए शुरू करते हैं, आइए ओके लेट्स स्टार्ट. पहला क्वेश्चन आपके सामने आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर बिना किसी डिले के। चलो भाई पहले ही क्वेश्चन दमदार रहेगा, 20 सेकंड फटाफट से उड़ाओ। पेंटागन, वाइफ और स्टूडेंट, इसका करेक्ट वेन डायग्राम क्या बना सकते हैं आप लोग? सर मेरे को आपसे डाउट पूछना चाहता हूं, कहां पूछूं? कमेंट में लिख देना, जब वीडियो खत्म होता है ना उसके कमेंट्स में डाल देना, या फिर अनअकैडमी की क्लास में आके पूछ लो, सभी लोग पूछते हैं वहां पर हम बता देते हैं।
चलिए तो भाई समय समाप्त हुआ। सबसे पहले दोस्तों यार ये एक बात बताओ, क्या पेंटागन कभी वाइफ हो सकती है कि वाइफ पता चला पेंटागन जैसी वाइफ है? स्टूडेंट दोस्तों पेंटागन हो सकता नहीं, पेंटागन एक फिगर होता है, ये नॉन लिविंग मतलब नॉन लिविंग क्या मैं तो कह रहा हूं ये फिगर है, वो तो लिविंग नॉन लिविंग तो छोड़ ही दो। तो पेंटागन तो दोस्तों अलग चला जाएगा, ठीक है। अब बात आती है वाइफ की, स्टूडेंट की। भैया मेरे जो बच्चे हैं, स्टूडेंट है, वो स्टूडेंट जो है दोस्तों वो पत्नी भी हो सकती है किसी की, और पत्नी जो है वो स्टूडेंट भी हो सकती है। भाई पत्नी भी तो पढ़ाई कर ही सकती है, बिल्कुल कर सकती है। तो यहां पर सम का डायग्राम बनेगा दोस्तों वाइफ का और स्टूडेंट का, ठीक है। यहां पर मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं, इस, इसको ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। देखिए एग्जामिनर में क्या होता है, एग्जाम में बहुत सारे जो इंग्लिश के जो शब्द होते हैं, देखो कि तो इंग्लिश ग्रामर नहीं है, reasoning में कई बार ऐसा देखा गया है कि एग्जाम में रेलवे हो चाहे एसएससी चाहे कोई भी एग्जाम, कि अगर यहाँ स्टूडेंट लिखा है तो दोस्तों स्टूडेंट की हिंदी वो लोग छात्र लिख देते हैं, जबकि एक्चुअल अगर मीनिंग निकालो तो छात्र मतलब एक मेल स्टूडेंट और छात्रा का मतलब फीमेल स्टूडेंट। बट इतना डीप में प्लीज मत जाना। हालांकि यहां पर स्टूडेंट की जगह पर क्या होना चाहिए था, विद्यार्थी होना चाहिए था, बट वो ऐसा मान लीजिए नहीं करते हैं, तो आप टेंशन मत लेना। स्टूडेंट का मतलब छात्र, छात्र का मतलब स्टूडेंट, इसको आप कॉमन मान लो। और जो स्टूडेंट होता है दोस्तों वो एक कॉमन जेंडर होता है, सभी को पता है, मतलब मेल फीमेल दोनों के लिए यूज होता है। तो ये जो छात्र लिखा है ये मेल फीमेल दोनों के लिए यूज है, समझ में आ गया। तो यहां पर दोस्तों वाइफ स्टूडेंट हो सकता है, कहां चली गई वाइफ, वाइफ कहां चली गई, ये लो वाइफ चली गई। दोस्तों यहाँ पर वाइफ स्टूडेंट हो सकती है और स्टूडेंट वाइफ हो सकती है। तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा, बी। तो जितने भी लोगों ने इसका आंसर बी मारा वो सही है। कुछ लोग इसका आंसर ए दे रहे हैं, ए कौन से हिसाब से दे रहे हैं मुझे नहीं पता। उन्होंने क्या करा, सारी की सारी वाइफ पेंटागन होती हैं और सारे के सारे स्टूडेंट भी पेंटागन होते हैं, उन्होंने पेंटागन बना दिया, बताओ ए आंसर लगा दिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों ये रहा आपके सामने, समय मिलेगा आपको पूरा पूरा तीस, फटाफट से आंसर सभी लोग बताओ भाई। चलिए तो मुझे लगता है मैक्सिमम लोगों का क्या, मुझे लगता है पूरी की पूरी क्लास में सौ परसेंट का आंसर आना चाहिए, क्योंकि इस तरह के लड्डू वाले क्वेश्चन टेंशन नहीं मिल रहा, ठीक है। अच्छा एक चीज और बताना चाहूंगा दोस्तों, आज की जो क्लास आपकी चल रही है इस क्लास में कुछ लॉजिक ऐसे होंगे जो आपके 2021 एसएससी सीजीएल और सीएचएसएल दोनों में पूछे गए हैं। तो अगर वो टफ लगे तो ये मत सोचना आसान थे, या कहते हैं ये मत सोचना कि कुछ भी हवा में है, एग्जामिनेशन में आए हुए लॉजिक्स हैं, ठीक है। इधर आओ, आसान सा क्वेश्चन है, नौ से अगर मुझे अड़तीस बनाना है तो कुछ ऐसा सोचो कि मैं नौ से अड़तीस के करीब कैसे पहुंच सकता हूं, तो आपको सर आसान है। नौ का चार में गुणा किया छत्तीस, छत्तीस में दो जोड़ा तो कितना बोले अड़तीस बन सकता है। इधर देखो बोले छह, छह का चार में गुणा किया तो चौबीस, चौबीस में दो जोड़ दिया तो कितना आ गया छब्बीस, ये भी सही है। इधर आ जाओ, दस में चार का गुणा किया, चालीस में दो जोड़ा तो बयालीस आ रहा है, जबकि यहां पर चवालीस दिया, गड़बड़ लग रही है। इधर आ जाओ, तो ग्यारह का चार में चौवालीस और दो छियालीस, ये सही है। तो कौन सा वाला विषम हो जाएगा? सी। मुझे लगता है किसी का भी गलत है क्या? किसी का भी नहीं है, बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट है डी आंसर कौन लगा रहा है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दोस्तों तीस सेकंड। ये क्वेश्चन तो दो सौ परसेंट आपके एग्जाम में आना ही आना है, लड्डू सा क्वेश्चन है, फटाफट से बता दो। और गाइज अगर आपने में से किसी ने भी अगर अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक मारो ना यार, एक बार लाइक भी कर दो, मजा आता है मुझे लाइक देखकर। एक बार ग्यारह सौ बारह सौ लोग लाइक कर देंगे तो मजा आ जाएगा। कर दो कर दो कर दो, सोचा मत करो, कर दिया करो। देखो इधर आओ, इस क्वेश्चन में क्या करना बोले, कुछ नहीं, एक एक ऑप्शन को उठा उठा के चेक कर लो, that's it, खत्म। पहले वाले में दोस्तों यहां पर देखें तो दो बार मल्टीप्लाई आ रहा है। अगर मैं दोस्तों दो बार मल्टीप्लाई मारता हूं तो मुझे लगता है ये बहुत बड़ी वैल्यू चली जाएगी, आपको भी दिख रहा है। पहला ऑप्शन तो कतई नहीं हो सकता है। अगर दोस्तों मैं दूसरा वाला ऑप्शन मारता हूं तो सात माइनस चार मल्टीप्लाई बाय आठ डिवाइड का दो, तो दो डिवाइड में जाएगा चार, चार चौको सोलह, सोलह माइनस बेकार। दोस्तों दूसरा भी ऑप्शन मुझे बेकार ही लग रहा है। तीसरा चलते हैं, मल्टीप्लाई माइनस डिवाइड, मल्टीप्लाई किया माइनस किया डिवाइड किया, डिवाइड करेंगे चार, मल्टीप्लाई किया अट्ठाईस माइनस चार चौबीस, सही है भैया। तो आंसर बन रहा है आपका सी ऑप्शन, यानी कि सेवन इंटू फोर माइनस का एट एंड डिवाइड का टू। तो बॉडमास जानते होगे सभी लोग भैया, देखो लिखना पड़ती है हर चीज। काफी लोग कहते हैं सर ऐसे कैसे कर दिया, सर ये तो गलत है, पहले तो सर ये होगा ना, देखो सर आप तो गलत कर दिए sir, seven into four twenty eight, twenty eight में से आठ अगर घटा देंगे तो आंसर कितना मिलेगा बीस, और बीस को डिवाइड करेंगे दो से तो सर दस आना चाहिए। तो ये तो ऐसा भी कुछ लोग करते हैं। अब आप कहोगे सर ये कैसी बात करो, ऐसा तो कोई नहीं करता, और मैं कह रहा हूं दोस्तों ऐसा करते हैं। और जब मैं आपको बताऊंगा कौन करता तो बताऊं मैं, मैं बताऊं आपको कौन करता है, आप मानोगे नहीं, बट जितने लोगों ने मेरी क्लास करी है अनअकैडमी पर फ्री क्लासेस, उसको पता है। पता है दोस्तों रेलवे ऐसा करता है। आप कहोगे अरे चलो सर फालतू की बात मत करो। दोस्तों मैं आपको बनाना चाहता हूं, रेलवे में एक बार एक ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था, एक बार, अभी तक मैंने एक ही बार देखा है, वो कराया भी हमने क्लास में। रेलवे में एक ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था, बिल्कुल इसी तरीके की क्वेश्चन थी, और उन्होंने पता क्या बोला था कि अगर हम इसमें बॉडमास का रूल नहीं फॉलो कराएं तो इसकी वैल्यू क्या होगी। बहुत प्यारा क्वेश्चन था।
तो मैक्सिमम लोग अगर मान लीजिए उस चीज को नहीं पढ़े या नहीं करे, वो सीधे इस क्वेश्चन को देखकर अगर करेंगे, बात समझना, तो सबकी आंसर कितना आएगा, बोले 24 आएगा इसका आंसर, बात समझ रहे हो। लेकिन अगर हम बॉडमास का रूल हटा दें तो हटाने के बाद क्या आएगा, 10 आएगा। और ऐसा क्वेश्चन रेलवे में आ चुका है, इसीलिए कहा जाता है कि भैया क्वेश्चन पूरा एक बार पढ़ लिया करो। और कितने सही खेल दिया था भाई, क्योंकि मैक्सिमम लोग ऐसे क्वेश्चन में क्वेश्चन पढ़ते नहीं है, वो सीधा देखते आंसर, और उसमें यही था, और मैक्सिमम लोगों का गलत हो गया था क्वेश्चन। तो मैंने इसीलिए बोला ना कि ऐसा भी दोस्तों आ चुका है। लेकिन ये अजीब सा सवाल था कि अगर हम बॉडमास को ना फॉलो करें तो क्या करें, इसी को reasoning बोलते हैं, ठीक है। खैर तो इस बात को ध्यान रखना कि दोस्तों रेलवे में इस तरह का क्वेश्चन आ चुका है। आंसर खैर होगा सी ऑप्शन। ये क्लियर हो गया सबको कि नहीं आ गया? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन दोस्तों ये रहा आपके सामने, लगाइए आंसर सभी लोग फटाफट से। कहां गया, इसको लगाओ भाई, 20 सेकंड का समय आपके पास में, फटाफट से लगा दो। और कुछ लोग कमेंट कर रहे हैं सिटिंग अरेंजमेंट और पजल के लिए, तो भैया मेरे सिटिंग अरेंजमेंट और पजल के लिए मैं अभी अभी अनाउंसमेंट कर चुका हूं क्लास के स्टार्टिंग में। कल से आपकी क्लास शुरू हो रही है सिटिंग अरेंजमेंट और पजल की, बिल्कुल फ्री क्लास होगी 2 बजे। सभी लोग 2 बजे की क्लास में आ जाइएगा। इसका जो 2 बजे वाली क्लास का जो लिंक है वो आपको मेरे टेलीग्राम पर मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो, Akash Chaturvedi ऑफिशियल सर्च करो मिल जाएगा। सिटिंग अरेंजमेंट पजल पढ़ेंगे group d लेवल की, जिसको आना आ जाना, जिसका पेपर है वो भी आ जाना, जिसका पेपर नहीं है वो भी आ जाना, कुछ सीख ही लेंगे तो पढ़ लेना। कल से 2 बजे शुरू हो रही है, सभी लोग आ जाना, ठीक है। चलिए जरा, और फ्री क्लास है, सभी लोग कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री क्लास। इन सभी शब्दों को डिक्शनरी के क्रम में लगाना है, ठीक है दोस्तों। देखो डिक्शनरी का क्रम मतलब क्या होता है, एबीसीडी। तो मैंने बोला दोस्तों एबीसीडी के हिसाब से लगाओ। तो ये बताइए कि जब भी कभी इसमें पहला लेटर अगर कॉमन है सब में तो उसको नहीं लेते हैं, क्यों? क्योंकि सब में ई है, पता नहीं चलेगा कौन सा पहला कौन सा दूसरा। फिर मैंने कहा अगला चेक करते हैं, तो अगला देखा तो वो सब में ई है, पी यू है। फिर अगला देखा तो यहां पर पी, यहां पर पी, यहां पर पी, यहां पर पी, बट यहां पर जी। तो एक बात तो पक्की होगी दोस्तों, जी पहले आता है एबीसीडी के हिसाब से, पी बाद में, यानी कि 4 नंबर पहले, तो इसका मतलब ये ऑप्शन कैंसिल, ये ऑप्शन कैंसिल। अब करते हैं दोस्तों स्मार्ट वर्क। कैसे? अगर मैं केवल 3 नंबर और 2 नंबर को निकाल लूं कि पहले कौन बाद में कौन, तो आंसर मिल जाएगा। तो आप दोस्तों केवल मुझे बताओ 3 नंबर में पहले कौन आएगा, 3 और 2 में। देखो पी के बाद ई आ रहा है, पी के बाद एच आ रहा है, ई पहले आता है और एच बाद में, तो आंसर क्या आएगा 4 2 3। और 4 2 3 कहां दिया, सी में। तो ये हो गया हमारा जल्दी करने का तरीका। पूरा करके हमें क्या वहां पर उसमें बैठना थोड़ी है रात भर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। एक बार लाइक कर देना भाई वीडियो को सभी लोग, अगर आपने अभी तक नहीं मारा है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, मजा आता लाइक देखने में बस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन गाइस ये रहा आपके सामने, समय मिलेगा आपको पूरा पूरा 10-20 सेकंड, फटाफट से आंसर।
सर 19 तारीख का होमवर्क वाला क्वेश्चन सॉल्व, 19, आज कौन सा तारीख है? 23, 19 तारीख का 19 नहीं होगा मेरे ख्याल से, कल और परसों 21 तारीख का है वो, शायद 21 तारीख का है। उसका 120 आंसर आ रहा है, 120 आंसर आ रहा है, 120, 120 करवा देंगे उसको। इधर आओ, आज का दोस्तों जो लास्ट क्वेश्चन है वो बहुत तगड़ा है, मैथ्स का क्वेश्चन है, आया हुआ एग्जाम में, वो हम करवाएंगे आपको। मैथ्स का क्वेश्चन reasoning में पूछा गया है, ठीक है। इधर आ जाओ, कौन सा दोस्तों निकटतम समानता दर्शा सकती है मिरर इमेज की? इधर रखो भाई मिरर, एल बनेगा उल्टा, एल कभी सीधा बनेगा नहीं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों एन कभी सीधा बन नहीं सकता, हटा दो। टी कभी उल्टा बन नहीं सकता, हटा दो। आंसर बनेगा बी, बी का मतलब टू हमारा करेक्ट आंसर। कितने लोगों का आ गया? वेरी गुड। कुछ लोग ए लगा रहे हैं, गलत आंसर। चलो अगला क्वेश्चन लो सभी लोग फटाफट से, तीस सेकंड उड़ाओ उसको। सत्रह आंसर आ रहा है कुछ लोगों का, बाकी लोग अभी भी सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। चलिए आइए देख लेते हैं दोस्तों उसको, समझना ध्यान से, बड़ा ही आसान सा क्वेश्चन है। आप ये सोचो, मैंने आपको क्या बताया हमेशा, यहां पर भी बड़ा नंबर है, बड़ा नंबर, बड़ा नंबर, बड़ा नंबर, छोटे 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 छोटे। तो एक बात तो पक्की है, मैंने आपको क्या बताया दोस्तों कि या तो दो बड़े नंबर से एक छोटा बना दो, या फिर दो छोटे नंबर से एक बड़ा बना दो, यही तो मतलब होता है। यहां पर मेरे पास दो छोटे नंबर हैं, दो छोटे नंबर है, दो छोटे नंबर और ये बड़ा। तो दोस्तों हमारा मेन जो उद्देश्य रहेगा वो ये है कि हमें दो छोटे नंबर से बड़ा नंबर बनाना है। तो अगर मुझे दोस्तों 10 और 4 से मिलाकर अट्ठावन बनाना है, आप कहोगे सर सबसे बढ़िया तो मैं इसको मल्टीप्लाई कर दूं, लेकिन दोस्तों हम केवल 40 तक पहुंचेंगे, अट्ठावन तक नहीं पहुंच पाएंगे। आप कहोगे सर एक काम करते हैं अट्ठारह जोड़ दें, कोई सेंस नहीं बनता अट्ठारह जोड़ने का, क्योंकि नीचे वाले में ऐसा नहीं होते हुए दिख रहा है, वो सबको पता है। तो मैंने बोला नहीं यार ये लॉजिक तो नहीं होगा। बोले फिर क्या कर सकते हैं? बोले यार देखो जोड़ दें अगर इसको, तो मैंने कहा यार देखो जोड़ भी दोगे तो शायद कुछ बन सकता है। कैसे? देखो दोस्तों 10 में 4 जोड़ा 14, फिर आप कहोगे 14 में 4 का मल्टीप्लाई छप्पन, छप्पन में 2 जोड़ दिया तो अट्ठावन। बोले हाँ सर ये बन सकता है। लेकिन जैसे ही आपने ये सोचा तो नीचे वाला बेकार कर देगा। बोलो कैसे? क्योंकि दोस्तों इसमें 11 में 13 जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा 24, और 24 का 4 से मल्टीप्लाई करने पर 145 तक नहीं पहुंच पाओगे। इसका मतलब जोड़ना भी बेकार और मल्टीप्लाई भी बेकार। तो जब भी कभी दोस्तों जोड़ घटाना धोखा दे जाए तो किसके दरवाजे खटखटाते हैं? स्क्वायर क्यूब के दरवाजे खटखटाते हैं। तो भाई साहब जरा स्क्वायर क्यूब का लॉजिक सोचो जरा, कुछ बन सकता है स्क्वायर क्यूब से? देखो जरा, अगर मैं 10 का स्क्वायर करता हूं और 4 का स्क्वायर करता हूं तो 10 का स्क्वायर और 4 का स्क्वायर करने पर 100 प्लस 16 यानी कि 116। और भैया मेरे अट्ठावन का 116 से क्या लेना देना है? अरे अट्ठावन का डबल ही तो 116 होता है, खत्म आ गया। इसका मतलब इसका आधा मार दो, कितना आ गया अट्ठावन। इसका मतलब यहां भी क्या करोगे, यहां पर दोस्तों 11 का स्क्वायर 13 का स्क्वायर करके आधा मार दीजिए, डायरेक्ट कर दे रहा हूं 125, ठीक है। इसको सॉल्व करते हैं तो यहां पर दोस्तों 7 का स्क्वायर और x का स्क्वायर आधा करेंगे तो कितना मिलेगा 137। तो फिर इसका डबल यहां कर देते हैं, यहां पर डबल कर दिया, ठीक है। तो ये हो जाएगा दोस्तों आपके पास एक्स स्क्वायर बराबर एक सौ सैंतीस का डबल माइनस का उनचास, यानी कि दोस्तों 137 का डबल माइनस का उनचास यानी 49। अब एक काम करते हैं, थोड़ा सा दिमाग लगाते हैं, स्मार्ट वर्क। कैसे देखो, सात दूनी चौदह, चौदह में से नौ घटाना है तो चौदह में से दोस्तों अगर हम नौ घटाते हैं और उसका भी क्या लेना है हमें, अंडर रूट लेना है, तो चौदह में से नौ घटाना है, उसका भी अंडर रूट लेना है, तो मुझे लगता है दोस्तों यहां पर चौदह में से नौ घटने पर मिलेगा हमको पांच, और पांच का अगर मुझे अंडर रूट लेना है तो दोस्तों यहां पर एक ही वैल्यू बच रही है और वो है पंद्रह। तो स्मार्ट वर्क हमने कर लिया कि भाई हमारा आंसर पंद्रह आएगा क्योंकि और कोई भी वैल्यू नहीं बैठने वाली। तो इतना लंबा कैलकुलेशन करके हम क्यों अपना टाइम वेस्ट करेंगे, क्योंकि यार एग्जाम में तो हमें स्मार्ट वर्क करके आगे निकलना है बाकी लोगों से। भाई यही तो स्ट्रेटेजी यार। देखो पूरा क्वेश्चन सॉल्व करना मुझे लगता है आपको बहुत पीछे ले जाएगा। अगर आप श्योर हो चुके हो कि हमारा यही आंसर है तो हमारी कैलकुलेशन बहुत ही प्रिसाइज यानी कि छोटी होनी चाहिए, तो वहां पर जो जल्दी ज्यादा खेल करता है वही आगे निकल जाता है। तो करेक्ट आंसर आपका क्या बनेगा, पंद्रह बनेगा। ये समझ में आ गया सभी लोगों को? चलो फिर एक बार लाइक कर दो फटाक से, मजेदार। चलते हैं आगे अगले क्वेश्चन पर। चलो अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए मैं दूंगा केवल 20 सेकंड का, क्योंकि ये 20 सेकंड से ज्यादा का नहीं होगा। अच्छा कमेंट हमने देखा था तो मैक्सिमम लोग तो यहाँ पर सत्रह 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 वाले कौन कौन थे, कहाँ चले गए? अच्छा दूसरी किसी क्लास के होंगे, वो अचानक से आ गए होंगे, उस क्लास का आंसर यहाँ टाइप हो गया होगा, फिर वो उसी क्लास में चले गए होंगे। सत्रह वाले तो गायब ही हो गए एकदम, पंद्रह ही वाले बचे खाली। इधर आओ देखो दोस्तों ये हो जाएगा चार, ये नौ, ये नौ और ये चौदह। तो आप कहोगे कि यार ये तो समझ ही नहीं आ रहा, बोले सर ये भी चार में पांच जोड़ा, ये तो सीधा सीधा, और फिर ये बोले ये भी पांच जोड़ा, तो ये कैसा चल रहा भैया, एक में पांच जोड़ा फिर कुछ नहीं जोड़ा फिर सीधे जोड़ दिया, ये कुछ गड़बड़ नहीं चल रहा।
बहुत बढ़िया क्वेश्चन है भाई, चलो बताओ फटाफट से सभी लोग जल्दी से, मजा आ जाएगा भाई अगर बता दोगे तो। कोई भी बता दें। देखो कुछ लोग कह रहे हैं सर आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि आप समझ गए क्या चल रहा है। देखो भाई बिल्कुल सही सोचा आपने, पहले वाले का लिख रहा हूं समझना, पहले वाले में प्लस का पांच चल रहा है, फिर दोस्तों कुछ नहीं चल रहा, बोले जीरो चल रहा है, फिर प्लस का पांच चल रहा है, मैंने कहा ठीक, तो फिर क्या चलेगा, बोले फिर फिर से जीरो चलेगा। दोस्तों चौदह का चौदह यानी कि जीरो कर दो, क्या आ जाएगा, चौदह यानी कि एन आ जाएगा। तो एन का मतलब इसको हटा दो, इसको हटा दो, दो ऑप्शन तो ये हट गए हमारे। और देखो फिर दोस्तों हम लोग यहां से तेरह से हम कहां गए, एम, यानी कि तेरह से तेरह, तो बोले सर ये प्लस का जीरो चल रहा है, मतलब जीरो चल रहा है, प्लस करो माइनस करो जीरो। फिर दोस्तों हम लोग यहां से चले गए यहां, यानी कि बोले सर ये चल रहा है प्लस का पांच, तो फिर कितना चल रहा है, बोले सर फिर से प्लस का जीरो चल रहा है, तो अब कितना चलेगा, बोले प्लस का पांच चलेगा। अठारह पांच तेईस, तेईस का मतलब डब्लू, और एन के साथ डब्लू कहां दिख रहा है, एक ही ऑप्शन में दिख रहा है, वही आंसर होगा, खत्म कहानी, यही आंसर होगा आपका। ये क्लियर हो गया सबको? तो पांच जीरो पांच जीरो और फिर से जीरो पांच जीरो पांच। चलो अगला क्वेश्चन लो, इसका आंसर बता दो भाई सभी लोग फटाफट से, चालीस सेकंड का टाइम दे रहा हूं मैं आपको, तगड़ा क्वेश्चन है भाई, फोर्टी सेकंड्स। SSC सीजीएल और सीएचएसएल दोनों में आया हुआ लॉजिक है ये, दोनों में आया हुआ लॉजिक है ये। अच्छा पता है कभी कभी मुझे पता क्या लगता है, कभी कभी मुझे लगता है कि मैं पढ़ा नहीं रहा हूँ wifistudy यूट्यूब चैनल पर, मुझे लगता है कि कभी कभी कि मैं जैसे रेस्टोरेंट में काम कर रहा हूँ और मैं कौन हूँ, मैं एक वेटर हूँ, रेस्टोरेंट में काम कर रहा हूँ, मैं एक वेटर हूँ, और वो भी रेस्टोरेंट मतलब समझ रहे हो, उसको हम ढाबा ही बोल दे तो ज्यादा अच्छा है, हम एक ढाबे में काम कर रहे हैं, बात समझ, और वेटर भी नहीं है, हम वो हैं जो पानी आनी दे। बोलो कैसे, बोलो कैसे सर, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन करा देना जरा, ठीक सर, वो सिटिंग वाले क्वेश्चन करा दो सर, rrc ये सब आ नहीं रहा है, आप क्या करा रहे हो, वो वाले करा दो, बट ठीक। बोले सर वो नंबर वाले ज्यादा करा दो, बट ठीक सर, ट्रायंगल वाला नहीं आता वो करा दो, नहीं होता भाई, वो तंदूरी वो लाओ, प्लेट लाओ, गिलास लाओ, ये लाओ वो लाओ। अबे जो करवा रहे हैं वो करोगे नहीं, अपना अपना बीच बीच में बोले ये लाओ वो लाओ वो लाओ ये लाओ वो लाओ, ऐसा मुझे पता नहीं कि फील होने लगता है, मैं पढ़ा ही रहे ना, पढ़ा ही नहीं रहा हूं मैं तो, मैं तो काम कर रहा हूं ढाबे पे। हाँ भाई साहब क्या लेंगे आप? बोले सिटिंग अरेंजमेंट। ठीक, सिटिंग अरेंजमेंट। बोले आपके लिए पजल लेंगे, पजल लाओ भाई। जब पढ़ा रहे हैं वो नहीं पढ़ रहे तो अपना बीच बीच में घुसेड़ना है बार बार, है नहीं तो। अबे पढ़ा रहे हैं उसको पढ़ लो पहले, ये सब भी तो आता ही है बेटा एग्जाम में, ऐसा थोड़ी नहीं ये सब आता ही नहीं है। नहीं बोले सर मुझे तो वही चाहिए जो मुझे खाना है, मुझे वही वाला दो बस, बाकी हम कुछ नहीं खाएंगे, हम तो यही खाने आए, हम तो यही खा के जाएंगे, तो खा लो फिर। इधर आओ, देखो ये लाओ कि वो लाओ। पचास में से पच्चीस कमेंट तो मुझे ऐसे दिख जाते हैं, जब मैं देखता हूं आंसर कहाँ है, आंसर कहाँ है, आंसर से ज्यादा पता चला कि आधे से ज्यादा लोग वही सर पजल सिटिंग स्टेटमेंट ये वो, नहीं आंसर कहाँ गए, ये सब अपना अपना खाने आते हैं। देखो भाई इधर देखो, इसमें दोस्तों अगर हम देखें तो ये क्या लिखा हुआ है, J Y W V Y Z और डब्ल्यू। आइए देख लेते हैं इसको क्या करते हैं, सभी लोग ध्यान से। अच्छा क्वेश्चन है गाइस, इसमें हमने क्या किया है, सीधे सीधे देखो भाई, सीधे सीधे तो हो नहीं रहा, वो आपको समझ में आ गया होगा, सीधे सीधे नहीं हो रहा, क्योंकि अगर आप इसमें माइनस का आठ कर रहे हो, अठारह से दस आ रहा है, तो अगर दोस्तों इसमें आप माइनस का आठ कर दोगे फंस जाओगे, बनेगा नहीं, वो साफ साफ दिख रहा नहीं बन रहा है। तो इसका मतलब सीधे सीधे जब वैल्यू नहीं आती तो क्रॉस करते हैं। तो क्रॉस करके अगर देखो तो भाई अठारह से तेईस यानी कि प्लस का पांच, फिर ई से जेड, तो आपको बोले सर ये तो माइनस का पांच हुआ है। फिर दोस्तों टी से वाई, तो बोले सर ये प्लस प्लस का पांच, फिर एक से वी यानी सत्ताईस से बाईस यानी कि फिर से दोस्तों माइनस का पांच, फिर ये प्लस का पांच, फिर ये माइनस का पांच, फिर ये प्लस का पांच। बात समझ में आ गई, इसका मतलब ऑल्टरनेट में प्लस माइनस प्लस माइनस। इधर आ जाओ भाई, फिनटेक्स में आप बता दो भाई कितना करना है। एक काम करते हैं अपन इधर ही लिख लेते हैं फिनटेक्स को। चलो फिनटेक्स में क्या है, फिनटेक्स, फिनटेक्स में बताओ क्या आएगा भाई, फिनटेक्स, फिनटेक्स में आएगा पांच यानी कि ग्यारह, और फिर आएगा माइनस का, तो नौ में से पांच माइनस करोगे डी, डी के है कहीं पर डी, डी के तो सभी में, इसको छोड़ के चलो इसको हटा दो। अच्छा और अपन चेक कर लेते हैं दोस्तों, इसमें क्या कर देंगे प्लस, तो वाई, वाई डी के है, वाई डी के, वाई डी के इसमें नहीं है, इसको हटा दो, ठीक है। अब अपन चेक कर लेते हैं दोस्तों, मेरे ख्याल से दूसरा वाला चेक कर लो, दूसरा मतलब ये वाला, तो मुझे बताओ दोस्तों दूसरे वाले में क्या आएगा, plus minus plus minus plus minus, minus करोगे पांच का तो जेड बचेगा, जेड का मतलब सी हमारा करेक्ट आंसर है जो कि बिल्कुल सही है। चलो अगला क्वेश्चन चलते हैं भाई फटाफट से। आज का सबसे तगड़ा क्वेश्चन है, बीस सेकंड का समय, फटाफट से आंसर बताओ, देखते हैं कौन कौन दे सकता है। एक नंबर का लॉजिक है भाई इसका, एक नंबर लॉजिक। फिनटेक्स, फिनटेक्स है सर, फिनटेक्स नहीं तो वही तो मैंने बोला फिनटेक्स है।
चलिए देखो, मैक्सिमम लोग कह रहे हैं कि इसका आंसर ए लगा दो, ए। कुछ लोग कह रहे हैं कि इसका आंसर ए लगा दो, और कुछ लोगों का आंसर आ रहा है दोस्तों ए। तो कुल मिलाकर ए ही आंसर आ रहा है सबका। ठीक है, नहीं आ रहा ना समझ में? अब समझो समझो समझो, मैं बताता हूँ, देखो समझना ध्यान से, क्वेश्चन का लॉजिक समझना। आपने दोस्तों डोनाल्ड डक का नाम सुना? डोनाल्ड डक सुना ही होगा, क्वैक क्वैक वो नहीं, डोनाल्ड डक आता था, अंकल स्क्रूज करके वो नहीं आता था बचपन में मिक्की माउस। दोस्तों डोनाल्ड जो है ना, डोनाल्ड ये एक पात्र है, पात्र मतलब कि एक कैरेक्टर है, एक कैरेक्टर है किसका? कॉमेडी का, यानी कि कॉमेडी मूवी या कॉमेडी सीरियल, किसी का भी कॉमेडी का एक पात्र है। अगर मैं होम्स की बात करूं तो क्या आप लोगों ने शेरलॉक होम्स का नाम सुना है, जो कि एक बहुत ही सस्पेंस वाली मूवी है या किताब है कह सकते हो। तो शेरलॉक होम्स जो है ये भी एक पात्र है, यानी कि कैरेक्टर है एक सस्पेंस वाली मूवी का या सस्पेंस वाली कहानी का। दोस्तों रॉबिन्सन सुना सभी ने, रॉबिन्सन दोस्तों ये भी एक कैरेक्टर यानी कि पार्ट है किसका? एडवेंचरस मूवी यानी एडवेंचर का। लेकिन दोस्तों अगर मैं प्रेमचंद जी की बात करूं तो प्रेमचंद पात्र नहीं है, उन्होंने खुद ही एक नोवेल बहुत सारी लिखी हुई है। तो प्रेमचंद जो है वो किसी भी नोवेल का या किसी कहानी का पात्र नहीं है, वो खुद अपने आप में एक रचयिता है यानी कि लेखक है। तो करेक्ट आंसर इसका होगा सी। अब बताओ भाई लॉजिक कैसे लगा? अगर लॉजिक अच्छा लगा तो दिल से फटाक से लाइक मारो फटाफट से। चलते फिर अगले क्वेश्चन पर, जल्दी बोलो, सही है? चलो अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, समय दूंगा आपको पूरा पूरा तीस, फटाफट से आंसर। बाईस से सात सौ छब्बीस कैसे बनाओगे? <laughs> एक यार मैंने डोनाल्ड ट्रंप समझा था, तो डोनाल्ड ट्रंप का कॉमेडी से क्या संबंध होगा यार, ये भी तो सोचो है। फिर उसमें दो आंसर हो जाएंगे ना, अगर डोनाल्ड ट्रंप समझोगे तो एक तो डोनाल्ड ट्रंप वाला हो गया और एक प्रेमचंद वाला हो गया, क्योंकि बाकी दोनों तो आपके कैरेक्टर हैं। इधर आ जाओ भाई दोस्तों, बाईस से सात सौ छब्बीस बोले सर देखो सिंपल है, अगर मैं दोस्तों बाईस का स्क्वायर भी कर देता हूं तो चार सौ चौरासी आएगा, लेकिन चार सौ चौरासी सात सौ छब्बीस बहुत दूरी है, बहुत ज्यादा दूरी है, मुझे नहीं लगता होगा, बेकार हो गया। अच्छा ठीक है, और क्या कर सकते हो? बोले सर और तो मुश्किल ही लग रहा है, दो का आपस में दो से मल्टीप्लाई करोगे चार ही बनेगा, इसका बेकार हो जाएगा, और स्क्वायर मतलब मैंने कहा नहीं बेकार है दोस्तों, सब कुछ बेकार है। तो फिर अब आप ये सोचो कि हम बाईस से सात सौ छब्बीस तक कैसे पहुंच सकते हैं। अब बस आपको ये सोचना है कि आप बाईस से सात सौ छब्बीस तक पहुंच कैसे सकते हो। तो आप खुद से सोचिए दोस्तों, बाईस से 726 तक कैसे पहुंचा जा सकता है? जल्दी बताओ सभी लोग। बिल्कुल सही बोला भाई मैक्सिमम लोगों ने। अगर दोस्तों मैं इसका 33 से मल्टीप्लाई कर, आपको सर 33 से ही क्यों किया, उसका भी कारण है। देखिए 33 का करने का कारण यह है कि दोस्तों दो में किसी नंबर का मल्टीप्लाई करो कि मुझे छह मिल जाए, यही तो मतलब हुआ। तो देखो आप कहोगे सर देखो तेरह से मुझे नहीं लगता तेरह से कोई नहीं करेगा क्योंकि ये बहुत छोटी वैल्यू आएगी। आप कहोगे सर तेईस से, मैंने कहा तेईस से करके देख लो, जब बाईस इंटू बाईस चार सौ चौरासी पहुंच रहा है तो तेईस से करने से क्या कर लेंगे, कुछ नहीं कर पाएंगे। तो फिर मैंने बोला तैंतीस से करके देख लो भाई, एक एक करके देखना पड़ेगा, मैं हवा में नहीं बोल रहा हूं आपसे। तो 22 का मल्टीप्लाई अगर 33 में करते हो तो 726 ही आ रहा है, ये लॉजिक हो गया। तो यहां पर दोस्तों बताइए किसका मल्टीप्लाई कर दें 33 में कि मुझे 825 मिल जाए, तो 33 में किस नंबर का मल्टीप्लाई करने पर 825 मिलेगा? तो मुझे लगता है दोस्तों शायद इसको सोचने की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों ऐसा नंबर अगर उसमें सात है उसको 33 से मल्टीप्लाई करोगे आंसर नहीं मिलेगा, क्योंकि यहां पांच चाहिए, एक ही नंबर बन रहा है वो है 25, क्योंकि ऐसा कोई भी नंबर नहीं है जिसका सात में मल्टीप्लाई तीन में मल्टीप्लाई करने पर पांच मिल जाए, तो 25 ही आंसर हो सकता है। ये समझ आया कि नहीं आया आप लोगों को? दिमाग में पड़ रहा है नहीं पड़ रहा है? अगला क्वेश्चन लो। अगला क्वेश्चन तो दिमाग में पड़ेगा पड़ेगा। इसकी मैं आपको एक ऐसी शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा, नया स्टूडेंट भी पहली बार में सीख के जाएगा। तीस सेकंड का समय है, एक परसेंट व्यक्ति भी सही कर दे तो मान जाए, एक बार में सही आंसर। बेटा बैंक पीओ की reasoning के लिए मेरे वीडियोस बने हुए हैं, आप सर्च कर लो Akash Chaturvedi बैंक reasoning, आपको मिल जाएंगे। ठीक है, देखो 48, 50, 46, 52, 48, ठीक है। तो यहां पर अगर मैं देखूं दोस्तों तो करीब करीब आंसर आ रहा है मेरे पास 48, बावन और 46, जिसमें से 48 और बावन वाले ज्यादा हैं। ठीक है, चलिए दोस्तों एक काम करते हैं, मैं आपसे ये भी कह दे रहा हूं कि दोस्तों आंसर भी इन्हीं तीनों में से एक है, 48, 50 या 46, कोई ना कोई, सॉरी 48, बावन या 46, किसी ना किसी इसी में से आंसर है। अब कौन सा सही कौन सा गलत, उसके लिए हमें पहले इसकी शॉर्ट ट्रिक समझनी पड़ेगी। तो आइए मैं आप लोगों को एक शॉर्ट ट्रिक बताता हूं गजब तरीके की। देखो हमेशा ध्यान रखिएगा, कभी भी दोस्तों अगर इस तरीके का कोई स्क्वायर डब्बा है जिसके दोनों डायगोनल अगर मैंने मिला दिए, डायगोनल दोस्तों तमराज किलविश, तो अगर दोनों डायगोनल मिला दिए तो इसके अंदर कितने ट्रायंगल दिख रहे हैं, आठ दिख रहे हैं। कैसे, एक दो तीन चार, बड़ा वाला छह, बड़ा वाला सात, बड़ा वाला, मतलब इस तरीके, मतलब पांच छह सात आठ, आठ हो गए टोटल। इसकी शॉर्ट ट्रिक है कि जितने भी छोटे वाले ट्रायंगल दिखे उसके ऊपर कर दो नंबरिंग, एक दो तीन चार, चार हो गया, और जो सबसे बड़ा नंबर है उसका डबल मार दो यानी कि आठ, इसके अंदर आठ हो गए। ये इसकी शॉर्ट ट्रिक है। अब देखना दोस्तों अगर इसी तरीके से मैं आपसे बोलूं कि मैंने स्क्वायर डब्बे जैसे दिखने वाले दो फिगर को आपस में चिपका दिया और दोनों के ही डायगोनल आपस में मिला दिए इस तरीके से, तो अब जो फिगर बनेगा इसके अंदर कितने, इसकी भी एक डायरेक्ट शॉर्ट ट्रिक है। कैसे, देखो एक दो तीन चार, चार का डबल आठ इसमें से मिलेंगे और एक दो तीन चार का डबल आठ इसमें से मिलेंगे, तो आपको सर इसके अंदर सोलह हो गए, बट नहीं, क्यों? क्योंकि अब दोस्तों दोनों फिगर से मिलाने से भी कुछ एक्स्ट्रा बन सकता है, तो क्या बन सकता है वो भी देख लेते हैं। तो अगर आप ध्यान से देखो तो दोस्तों एक मिलेगा ये वाला जो कि दोनों के मिलाने से बनेगा और एक बनेगा ये वाला जो कि दोनों के मिलाने से बनेगा। दिख रहा है सभी को? तो आप कहोगे इसके अंदर दोस्तों अट्ठारह हो गए, लेकिन आप कहोगे सर इसको अगर काउंट ही करना है तो फिर शॉर्ट ट्रिक कैसी हो गई, वो भी समझा देता हूं। इसी प्रकार दोस्तों अगर मैं आपसे बोलूं कि इतने बड़े सा इतने बड़े सा एक फिगर है जिसके मैंने बहुत सारे छोटे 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 डब्बे बना दिए और सभी डब्बों को अगर मैंने इस तरीके से डायगोनल से जोड़ दिया, मान लीजिए जोड़ दिया, तो इस फिगर की शॉर्ट ट्रिक आप बहुत जल्दी निकाल सकते हो। बोलो कैसे, समझना, बड़े बड़े ध्यान से समझना। दोस्तों यहां पर ये जो एक्स्ट्रा वाला जो त्रिभुज मिल रहा था, बड़े ध्यान से समझना मैं क्या कह रहा हूं, ये जो एक्स्ट्रा वाला जो आपको त्रिभुज मिल रहा था, क्या इस एक्स्ट्रा त्रिभुज का जो कोना है, कोना वो इस वाले जॉइंट पर आकर मिल रहा है? जॉइंट मतलब कॉमन पॉइंट, मतलब कि दोनों डब्बों को चिपकाने वाला कॉमन पॉइंट। अगर मैं आपसे बोलूं कि ये जो एक्स्ट्रा आपको त्रिभुज मिल रहा है, क्या ये एक्स्ट्रा त्रिभुज इस वाले कोने पर आके, यानी कि इस दोनों डब्बे के चिपकाने वाले यानी कि कॉमन पॉइंट में मिल रहा है? तो इसका मतलब ये हुआ कि जितने एक्स्ट्रा कॉमन पॉइंट होंगे, कॉमन मतलब दोनों को चिपका, उतने ही तो एक्स्ट्रा ट्रायंगल मिल रहे हैं, दो है, दो है। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहां से दोस्तों आठ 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 आठ, तो एक दो तीन चार पांच यानी चालीस तो ऐसे ही मिल गए। और कॉमन पॉइंट कितने बोले दो, इसमें भी कितने बोले दो, इसमें भी कितने बोले दो, इसमें भी कितने बोले दो, तो दो दो चार दो छह दो आठ, भाई साहब जोड़ दो, आंसर कितना अड़तालीस, लो कितना भी बड़े से बड़ा फिगर दे दो ऐसे आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों ये तो एक ट्रिक हो गई, ऐसी तो तमाम ट्रिक्स पड़ी हुई हैं पूरी reasoning के लिए। तो इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूं अगर आप लोग पढ़ना चाहते हो तो परसों से यानी कि 25 अगस्त से मेरा नया बैच शुरू हो रहा है अनअकैडमी प्लस पे, और आपके लिए बहुत सही मौका भी है क्योंकि अगर आप CHATUR10 कोड यूज करके Subscription लेते हो तो आप लोगों को दोस्तों अनअकैडमी से अभी ऑफर है, 26 अगस्त तक का ऑफर है कि आपको 30% का डिस्काउंट प्लस अपने कॉइन्स भी लगा देना, ऐसा करके आपको बहुत सारा डिस्काउंट भी मिल रहा है इस कोर्स से। सारे टीचर सारे सब्जेक्ट पूरी reasoning इसी तरीके से ट्रिक्स से और कॉन्सेप्ट से हम पढ़ डालेंगे, खत्म कहानी। इधर आ जाओ, ठीक है, देखा सवाल का सवाल, प्रमोशन का प्रमोशन। अब देखो यहां पर समझो, समझना मेरी बात को जरूरी है यार, क्या करें। इधर आओ, समझना आप ध्यान से, इसके आंसर बताओ भाई। आप देखो, अब देखो कितना आसान हो गया क्वेश्चन मेरे लिए। दोस्तों इस वाले फिगर के अंदर अगर मैं आपसे बोलूं तो आप कहोगे सर आठ यहां से मिले, आठ यहां से मिले और दो कॉमन पॉइंट मिल गए तो कितने हो गए, आठ आठ सोलह दो अठारह, तो अठारह तो मुझे यहां से मिल गए। इसके बाद मुझे बताइए जरा इसमें से कितने मिल जाएंगे? बोले सर ये तो और भी आसान है, आठ आठ और आठ यानी कि चौबीस तो ये हो गए, प्लस दोस्तों दो दो और दो कितने हो गए, दो और दो चार, तो भाई साहब मुझे मिल चुके हैं इधर से अट्ठाईस, यानी कि अट्ठाईस मुझे यहां से मिल गए। तो बार सॉरी अठारह में मैंने अट्ठाईस और जोड़ दी, हटा दो इसको। अब मुझे एक बात बताइए सभी लोग कि दोस्तों इसमें कितने दिख रहे हैं आपको इस वाले में? बोले सर एक दो बड़ा वाला तीन, और इसमें कितने दिख रहे हैं आपको इस वाले में? बोले एक दो और बड़ा वाला तीन, तो तीन और तीन कितने हो गए छह। सबको जोड़ दो, आंसर बता दो कितना आएगा, ना तो एक ज्यादा ना तो एक कम, बावन हमारा करेक्ट आंसर। शॉर्ट ट्रिक भी समझ ली, कॉन्सेप्ट भी समझ लिया, क्वेश्चन भी गलत नहीं होगा और क्वेश्चन भी आंसर आ गया, जल्दी भी आ जाएगा। समझ गए? चलो अगला क्वेश्चन आ जाओ भाई। अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। अच्छा इसको सुन लो, कल से दोस्तों आप लोगों की दो बजे सिटिंग अरेंजमेंट और पजल की फ्री क्लास शुरू होने वाली है। अनअकैडमी पर फ्री क्लास है, जिसको भी पढ़ना है आ सकता है। सिटिंग अरेंजमेंट और पजल पूरा बेसिक, कल से, कल बेसिक क्लास है, तो कल की क्लास छोड़ दी तो आगे कुछ समझ में नहीं आएगा। ये बिल्कुल फ्री क्लास है, दो बजे जुड़ जाना सभी लोग मेरे साथ। इसका जो लिंक है वो मेरे टेलीग्राम पर मिल जाएगा, ग्रुप ज्वाइन कर लो। अब अगर आपको, आप में से किसी को अगर ये भी प्रमोशन लगता है तो मैं कुछ नहीं कर सकता, फ्री क्लास का प्रमोशन है, नई क्लास शुरू हो रही है आप ही लोगों के लिए है, तो बताना तो पड़ेगा। इसमें भी अगर प्रमोशन लगता है तो हम कुछ नहीं कर सकते। इसका आंसर बताओ सभी लोग फटाफट से। सर यहां न्यू स्टूडेंट भी पढ़ सकते हैं क्या? नहीं, एक्चुअली नहीं, बिल्कुल नहीं। यहां पर खाली जो पचास साल पुराना स्टूडेंट है वही पढ़ सकता है। पचास में से अगर उनचास उम्र भी है तुम्हारी तो तुम नहीं पढ़ सकते। बिल्कुल नया होना चाहिए, वो बिल्कुल नहीं पढ़ सकता। बिल्कुल पचास साल का चाहिए हम, कम से कम, कम से कम उसका एक्सपीरियंस होना चाहिए हमसे पढ़ने का पचास साल का। पचास सालों से जो हमसे पढ़ रहा होगा वही पढ़ेगा खाली, बस एक्सपीरियंस मांगते हैं हम इस क्लास में। ऐसे नहीं कि कोई कोई भी ऐसे ही आ गया बोले सर मैंने एक साल से reasoning पढ़ी है तो क्या हो गया, पचास साल से पढ़ो कम से कम। आ जाओ भाई इस क्वेश्चन को लो सभी लोग फटाफट से। देखो भाई क्वेश्चन बड़ा प्यारा है। देखो हेटर्स को क्या लिख दिया एक सौ बयालीस। देखो एक बात बताओ, मैंने आपको एक बात बताई है कि कभी भी किसी शब्द से अगर एक बहुत बड़ा नंबर मिल रहा है, बड़ा का मतलब होता है सौ से पार, क्योंकि सौ से पार मोस्टली ऐसा कोई नंबर, ऐसा कोई शब्द एग्जाम में नहीं दिया गया आज तक जिसको जोड़ने पर सौ से पार निकल जाए। बहुत रेयर ऐसा होता है कि बहुत बड़ा कोई शब्द दे दिया। तो मैक्सिमम क्या होता है कि अगर किसी छोटे से शब्द से बहुत बड़ा नंबर मिला, देखो ना एक सौ बयालीस है, यहाँ देखो पिचासी है, यहाँ देखो दो सौ में भी आंसर है, तो इसका मतलब दोस्तों कुछ ना कुछ मल्टीप्लाई हो रहा है।
तो एक बार तो आपका सबसे पहले काम होगा सबको जोड़ोगे, तो जोड़ के तो देख ही लो, और जोड़ने के बाद फिर देख लेंगे क्या कर सकते हैं। तो आपने बोला समझना भाई कितना प्यारा क्वेश्चन। देखो भाई इसमें दोस्तों अगर हम देखें तो H A T E R S, ठीक है, सुनते जाना। यहां पर दोस्तों आठ प्लस एक प्लस बीस प्लस पांच प्लस अठारह प्लस उन्नीस, सभी अल्फाबेट की प्लेस वैल्यू जोड़ ली। दोस्तों सभी अल्फाबेट की प्लेस वैल्यू को जोड़कर बाजार बताओ कितना आ रहा है। देखो भाई आठ और एक नौ, नौ पांच चौदह, चौदह और आठ बाईस, बाईस और वही मतलब नौ, बाईस और नौ इकतीस, तो इकतीस की तीन हासिल हो गई, तीन दो पांच छह और सात, यानी कि सेवेंटी वन बन रहा है। सेवेंटी वन चाहिए है, सेवेंटी वन का डबल यानी कि वन फोर्टी टू। तो आपने बोला सर मैंने सभी को जोड़कर इसका डबल मार दिया तो वन फोर्टी टू आंसर आ गया। और मैक्सिमम लोग सोचते हैं कि यही लॉजिक है, हमने पकड़ लिया, और वो सीधे दोस्तों इसको छोड़कर इस पे आ जाते हैं। मैंने कहा ठीक, तो यहां पर दोस्तों S U H O R E, यहां पर आप देखोगे तो ये हो जाएगा दोस्तों आपके पास उन्नीस, इक्कीस, आठ, पंद्रह, अठारह और पांच। जरा इसको जोड़ो तो मेरे ख्याल से दोस्तों ये हो जाएगा, देखो अठारह और इसको जोड़ लेते हैं, इक्कीस और उन्नीस कितना हो गया, बीस बीस चालीस, ये हो गया चालीस, और पंद्रह और पांच बीस, ये हो गया चालीस और बीस साठ, साठ और आठ, ये कितना बचा हमारे पास अड़सठ। दोस्तों अड़सठ का अगर मैं डबल मारूं तो लड्डू हमारा क्वेश्चन नहीं आ रहा। क्यों? अड़सठ का डबल करने पर एक भी ऑप्शन नहीं है, इसका मतलब हम गलत हो गए, या कह लो कि थोड़ी सी गड़बड़ हो गई। क्या? देखो इसको याद रखना भाई, कितना आ रहा है, अड़सठ आ रहा था जोड़ने पर। सो गाइस इसको जोड़ने पर आ तो रहा है मेरे पास अड़सठ, लेकिन ऐसा क्या गलती कर दी? तो देखो अब देखो अगर आप कहोगे सर इसमें डबल करने पर नहीं बन रहा तो फिर क्या किया होगा, तो कुछ नहीं करना, ज्यादा दिमाग मतलब सिंपल बताओ, इसके अंदर आपको टोटल नंबर ऑफ वॉवल कितने दिख रहे हैं? बोले एक और दो, और कंसोनेंट कितने? बोले वो तो ज्यादा है। तो अगर दो वॉवल हैं तो ऐसा तो नहीं कि हमने वॉवल से मल्टीप्लाई कर दिया हो, यही लॉजिक है। तो क्या करना है, मैं लिख देता हूं, सभी को ऐड करके मल्टीप्लाई कर दीजिए नंबर ऑफ वॉवल से। आया हुआ लॉजिक है 2021 और 22 में SSC सीजीएल में, ये समझ आया सबको? सेम दोस्तों यहां किया है और सेम यहां करेंगे। तो आप बताओ इसमें किसका मल्टीप्लाई कर दें? तो देखो भाई एक दो तीन, तीन से मल्टीप्लाई कर दो, मैंने सही किया ना, एक दो तीन, क्योंकि मुझे ये मल्टीप्लाई होते हुए दिख नहीं रहा, मुझे लगता है कुछ गड़बड़ कर दी मैंने यार। इसको जोड़ो जरा ठीक से सभी लोग, उन्नीस इक्कीस आठ पंद्रह अठारह और पांच, तो इक्कीस चालीस, अच्छा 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 ये वाला अठारह रह गया हमारा, है ना? अच्छा मैंने अठारह नहीं जोड़ा शायद ना, तो ये हो जाएगा दोस्तों आपके पास इक्कीस यानी कि चालीस, चालीस और बीस साठ, साठ के बाद ये वाला और रह जाएगा यानी कि साठ प्लस छब्बीस तो छियासी। अब सही है, अब सही है, एट्टी सिक्स आ रहा है, तो एट्टी सिक्स में एक दो तीन, तीन का मल्टीप्लाई कर दो, अब सही है दो सौ चालीस और अट्ठारह, अब सही है दो सौ अट्ठावन हमारा करेक्ट आंसर यानी कि ए। हमारी थोड़ी मैथ स्ट्रॉन्ग है। एक्चुअली क्या है दोस्तों, छोटी मोटी कैलकुलेशन पर हम ज्यादा ध्यान नहीं देते, ये सब छोटी मोटी कैलकुलेशन हमारे लिए। हमें क्या है दोस्तों, कम से कम इसमें कॉस थीटा या साइन थीटा तो चाहिए चाहिए, नहीं तो ट्रिपल या डबल इंटीग्रेशन के नीचे हम बात नहीं करते। अब इसमें एडिशन दे दिया, हम देखते नहीं हम क्या लिख रहे हैं क्या कर रहे हैं, कोई मतलब नहीं, कौन करे इतना सब कुछ। हाँ, ट्रिपल एपल हो तो हम करें कुछ भी। चलो इसको लगाओ सभी लोग फटाफट से आंसर, बीस सेकंड का समय, जल्दी से लगाओ। क्वेश्चन बड़ा प्यारा है, जल्दी से आंसर बताओ। छोटी मोटी कैलकुलेशन यार कौन करे, कम से कम कम से कम ट्रिपल इंटीग्रेशन तो दो हमें, उससे नीचे नहीं बात करते हम। दोस्तों क्लेवर है, ड्रोल है, ह्यूमरलेस है, कंफ्यूजिंग है, ठीक है। तो मुझे बताइए अगर सेगेसियस का मतलब है अनडिसर्निंग, दोस्तों आपको पता है इसका मतलब क्या होता है सेगेसियस? अब याद रखना कि सेगेसियस जो है दोस्तों, अब इसको जैसे भी प्रोनाउंस करते हैं, इसको बोलते हैं बुद्धिमान। आप कहोगे सर बुद्धिमान तो इंटेलिजेंट को भी बोलते हैं, और सच बताएं तो स्कूल में तो बचपन में हम लोग क्या सोचते थे कि बुद्धिमान तो क्लेवर को बोलते हैं। भाई कसम से हम तो स्कूल में दोस्तों जब थे, तो स्कूल जब निकले तो हम तो ये सोचते थे कि क्लेवर को ही बुद्धिमान बोलते हैं, क्योंकि मैक्सिमम टीचर उस समय you are very clever, you are your your child is very clever, आपका बच्चा बड़ा क्लेवर है, तुम्हारी क्लास में सबसे क्लेवर स्टूडेंट कौन सा है, क्लेवर क्लेवर क्लेवर, दिमाग में भर दिया कि क्लेवर का मतलब बुद्धिमान। हम भी सोचते थे क्लेवर का मतलब तो चालाक होता है, चालाक लोमड़ी, क्लेवर फ्रॉक्स। तो भैया मेरे चालाक, अब अब जाके पता चला टीचर क्या कहता था, यू आर वेरी क्लेवर, मतलब वो ये बोला तुम बड़े चालाक हो यार। सो गाइज यहां पर सेगेसियस जो है उसका मतलब बुद्धिमान यानी कि इंटेलिजेंट। देखो इंटेलिजेंट, सेगेसियस, क्लेवर, वाइज, ये सारे के सारे एक दूसरे के सिनोनिम ही माने जाते हैं, यानी कि पर्याय। तो यहां पर दोस्तों आप वाइज लिख लो, चाहे क्लेवर लिख लो, चाहे इंटेलिजेंट लिख लो, चाहे सेगासियस लिख लो, ये सारे के सारे आपके कनिंग। एक होता है कनिंग, कनिंग का मतलब होता है चतुर या चालाक, इसका मतलब भी वही होता है। ये सारे के सारे आपके एक तरह से सिनोनिम। लेकिन यहां पर क्या है दोस्तों, विवेकहीन यानी कि अनडिसर्निंग का मतलब होता है उल्टा, यानी कि उसके अंदर दिमाग ही नहीं है। तो सेगेसियस का उल्टा यानी कि एंटोनिम बन जाएगा आपका दोस्तों ये। तो एम्यूजिंग का उल्टा क्या होगा, एंटोनिम। तो एम्यूजिंग क्या होता है, एम्यूजिंग मतलब होता है दोस्तों मनोरंजक, तो मनोरंजक का उल्टा हो जाएगा हास्यहीन, यानी कि humourless is the correct answer. Next, सर मैं सब कुछ त्याग करके हिमालय पर जा रहा हूँ सर, वहां से बाबा बन के लौटेंगे, कम से कम हमारी जय जय करो तो होगी, कम से कम हमारी जय जयकार तो होगी। सर क्या आप भी मेरे साथ में चल रहे हो क्या? भी पर दोनों reasoning की प्रैक्टिस करते हैं। अच्छा, वहां चल के दोनों reasoning की प्रैक्टिस करते हैं। रुक जाओ, ये सॉल्व करवा दें फिर तुम्हें आंसर देते हैं। अभी रुक जाओ। यहाँ पर सौ चौबीस है, ये है, ये है, क्या कर सकते हैं? आसान सा क्वेश्चन है। देखो यहां पर मुझे को क्या चाहिए, सौ चाहिए। क्यों भैया? एक दो छोटे नंबर से बड़ा नंबर। अरे भैया दो छोटे नंबर है, चौबीस से चार है, चौबीस इंटू चार तो छियानवे होता है, और छियानवे में चार जोड़ दो आ गया आंसर, खत्म कहानी। तो चौबीस का चार से मल्टीप्लाई छियानवे और उसमें यही वाला नंबर जोड़ दो यानी कि सौ आ गया। तो तैंतीस का क्या करें? बोले सर तैंतीस का पांच में मल्टीप्लाई कर दो एक सौ पैंसठ, और ये वाला नंबर और जोड़ दो कितना आ जाएगा एक सौ सत्तर। तो फिर यहां क्या करोगे, सत्रह का छह में मल्टीप्लाई करके छह को ही जोड़ दो। स्मार्ट वर्क करो ना यार। सत्रह इंटू छह, सॉरी सात इंटू छह बयालीस यानी कि टू, और टू में छह जोड़ा तो आठ, तो यूनिट पे क्या आना है, आठ आना है। तो यूनिट डिजिट अगर आठ होगी तो आंसर केवल एक सौ आठ बनेगा, वही आंसर है हमारा। ये समझ में आया कि नहीं आया? बिल्कुल आया। चलो अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन सभी लोग फटाफट से आंसर, बीस सेकंड लड्डू वाला उड़ाओ। सर अब इसकी भी टांग खींचो। अच्छा ये इसकी खींची गई थी ना अभी थोड़ी देर पहले, तो ये कह रहा सर इसकी भी टांग खींचो। देखो एक बात बताओ, जब तुमने बोला कि मैं सब कुछ छोड़ छाड़ के हिमालय पर जा रहा हूं, तो सब कुछ छोड़ छाड़ के जा रहे हो, तो अगर तुम मुझे भी साथ में लेके जाओगे तो सबकी नजर में गलत एक वो नहीं जाएगा कि ये सब कुछ छोड़ छाड़ के इसको लेके क्यों चला गया, क्या ये इसके लिए ही सब कुछ छोड़ छाड़ के गया है? तो हम लोग के बीच में थोड़ा सा रिश्ता वैसा हो जाएगा नहीं, सब लोग गलत सोचेंगे ये लोग क्या मतलब वहां चले गए अलग, और समझ रहे हो बात, अकेले जाओ तो ज्यादा सही है, हमें नहीं जाना। इधर आओ, देखो भाई बड़ा प्यारा सा क्वेश्चन है। आप ये कहोगे ये सात है, ये बारह है, ये सत्रह है और ये बाईस है, सही है नहीं सही है? बिल्कुल सही है। अब दोस्तों यहां पर अगर देखो, समझना मेरी बात को, तो आपको क्या देखो सर सात में पांच जोड़ा, बारह में पांच जोड़ा और सत्रह में पांच जोड़ा। बोले सर सब में पांच का मतलब मल्टीप्लाई वो हो रहा है, एडिशन हो रहा है, सही है। लेकिन क्या यहां पर हो रहा है, देखो पंद्रह चार उन्नीस, उन्नीस से सीधे नौ आ गया, नौ से सीधे चौदह चला गया, कुछ भी जा रहा है ऊट पटांग। अच्छा इधर आ जाओ, ये उन्नीस है, उन्नीस में चार जोड़ा तेईस, तेईस से फिर सीधे छह आ गया, समझ रहे हो? फिर वहां से सीधे दस चला गया। इसका मतलब दोस्तों प्लेस वैल्यू का कोई लॉजिक नहीं चलने वाला। अब मैं बताता हूं इसका लॉजिक क्या है। देखो भाई सभी लोग ध्यान से देखो, इनको जरा ऑब्जर्व करो। प्लेस वैल्यू का लॉजिक चल नहीं रहा, तो अगर प्लेस वैल्यू का नहीं चल रहा तो क्या करते हैं, वॉवल कंसोनेंट। दोस्तों क्या वॉवल नहीं लगेगा यार, देखो इसके अंदर एक भी वॉवल नहीं है, इसके अंदर एक वॉवल है, एक और है, दो है, इसके अंदर एक भी नहीं है, इसके अंदर एक है, तो दो में वॉवल है और दो में वॉवल नहीं है, ये भी बेकार हो गया। अब मैं बता दूं इसका लॉजिक क्या बनेगा। एक नंबर का अव्वल दर्जा क्वेश्चन। कुछ लोग कह रहे हैं इसका आंसर बी होगा, कुछ लोग कह रहे हैं इसका आंसर ए होगा। हे भगवान, चलो हम बताते हैं। मैक्सिमम लोग कह रहे हैं ए आंसर होगा, जो कि गलत है। कैसे गलत है सुनना ध्यान से, यहां से यहां बता रहा हूं। देखो जी एल क्यू वी, समझना मेरी बात ध्यान से। जी का अपोजिट कितना होता है, जी का अपोजिट होता है टी, टी में दो जोड़ा तो मिलता है वी, मिल गया। एल का क्यू, एल का अपोजिट होता है ओ, ओ में दो जोड़ा तो कितना मिलता है क्यू। यानी कि दोस्तों मैंने क्या लॉजिक लगाया है, अपोजिट प्लस टू, और यहां भी अपोजिट प्लस टू, कहां पर, पहले का आखिरी से, बीच का बीच से। अब देखो दोस्तों इसमें फॉलो कर रहा है, इधर आ जाओ, देखना एस का उल्टा एच, एच में दो जोड़ा जे, डब्ल्यू का उल्टा डी, डी में जोड़ा एफ, ये भी सही आ रहा है। यहां आ जाओ, डी का उल्टा डब्ल्यू, डब्ल्यू में दो जोड़ा वाई, और एच का उल्टा एस, एस में दो जोड़ा, ये भी सही है। तो आंसर कौन सा बनेगा, बी। बी वाला दोस्तों फॉलो नहीं कर रहा है। तो लॉजिक समझ में आ गया सभी को पक्का? यार आप लोगों ने आज सत्रह सौ लोग, अठारह सौ लोग, ग्यारह सौ लाइक किए यार। ए सुनो, चल रहे हो क्या हिमालय? चलो हम भी चल रहे हैं। वो मतलब ही नहीं यहाँ पर पढ़ाने का, इससे बढ़िया तो हिमालय में जाओ। सही बोल रहे हो तुम, कम से कम जय जयकार तो होगी, यहाँ तो कोई लाइक he नहीं कर रहा, इससे बढ़िया जय जयकार। तो चलो यार तुम सही बोल रहे हो, चलो चलो हम चलने को तैयार हैं, चलो एक बार चले जाएंगे, फिर दुनिया जो बोलेगी बोलती है, और वैसे भी मेरे लिए तुम्हारे लिए बोलेगी, सबको पता है मेरी तो मतलब शादी वादी होगी, ठीक, तुम ही से कहेगी, तुम ही लड़के को लेके चले गए, हमसे तो कुछ नहीं। चलो इधर आओ, कर दो यार एक बार लाइक कर दो सभी लोग फटाफट से, जल्दी से, लाइक he नहीं कर रहा हो। इधर आओ, समय मिलेगा तीस, फटाफट से आंसर सभी लोग जल्दी से बताओ भाई। हेमंत राठौर सर मैं आंसर नहीं बताऊंगा, तो हम तुमसे पूछ भी कर रहे हैं <laughs> तो मत बताओ। <laughs> मैंने कब पूछा हेमंत आंसर बताओ जरा, <laughs> मैंने कब पूछा, मत बताओ।
इधर आओ, मैं तो वैसे भी कुछ किसी का नहीं देख रहा, मैं तो अपने से कर रहा हूं। इधर देखो <laughs> दोस्तों, कॉलेज के एक पोस्टर में एक लड़की की ओर इशारा करते हुए धमी ने कहा कि वह मेरी सास, मेरी मतलब किसकी दोस्तों, धमी की। ये दोस्तों धमी है, समझना मेरी बात, ये है धमी, धमी की सास यानी कि धमी के हस्बैंड या भाई जो भी होगा उसकी सास है ना। तो मेरी सास के इकलौते बेटे, तो भैया मेरे मेरी सास का इकलौता बेटा मेरा पति यानी धमी का पति हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। सास के इकलौते बेटे की भांजी है दोस्तों, मेरे सास के इकलौते बेटे की भांजी, अगर इसकी भांजी है तो भांजी जो होता है वो कौन होता है, बहन का बच्चा या मतलब बच्ची। तो यहां पर दोस्तों मेरे पति के बहन की बच्ची, यही तो मतलब हुआ, यही तो मतलब हुआ। तो दोस्तों यहां पर देखो, और ये कह रहा है, ये देखो क्या कह रहा है, कॉलेज के एक पोस्टर में एक लड़की की ओर इशारा करते हुए क्या बोला कि धमी ने कहा वह मेरी सास के इकलौते बेटे की भांजी है। तो ये है दोस्तों वो फोटो या पोस्टर वाली लड़की। तो बताइए उस लड़की की मां, उस लड़की की, उस लड़की की मां धमी की कौन है? तो लड़की की मां धमी की ननद हो जाएगी। ननद का मतलब क्या होता है, sister in law is the correct answer. बोलो सही है नहीं सही है? चलो किरण प्रजापति कह रहे हैं सर धमी फीमेल कैसे? बेटा क्या है कि अभी अपने यहाँ जो है ना, अपने रीति रिवाज में क्या होता है कि जैसे मतलब मेरी सास का बेटा, तो अगर ये बेटा है और इसकी सास है, तो इसकी सास का अगर ये बेटा है तो इसको फिर फीमेल ही होना पड़ेगा, क्योंकि अभी ये प्लस हो जाएगा तो फिर वही जैसे ये हमें ले जा रहा है हिमालय, तो वो चीज गलत अभी अपने यहाँ वो है ना। तो उस हिसाब से अगर देखो मेरी सास का बेटा, तो मेरी सास का बेटा मतलब मेरा पति, तो मतलब मैं पत्नी, तो वो फीमेल हो जाएगी। ठीक है, अगला क्वेश्चन इधर आ जाओ, इसका आंसर बताओ भाई सभी लोग फटाफट से, केवल 20 सेकंड, जल्दी से उड़ा दो। दोस्तों तीन के विपरीत बताओ भाई कौन सा होगा। तो मुझे लगता है तीन के विपरीत बताने के लिए तो पहले से आ गया। यहां पर दोस्तों ये मिलेगा दो, इसमें क्या है rule number two. Rule number two दोस्तों आपसे ये कहता है कि कभी भी देखो रूल नंबर टू क्या कहता है, जब भी कभी दो नंबर कॉमन होते हैं तो दोनों को छोड़कर जो भी नंबर बच जाते हैं वो हमेशा एक दूसरे के विपरीत माने जाते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर। चलो अगला क्वेश्चन सभी लोग फटाफट से बीस सेकंड, ये तो लड्डू वाला क्वेश्चन जल्दी से उड़ा दो। सिलोजिज्म मतलब लड्डू।
चंदा सर हम भी चलेंगे आपके साथ हिमालय। तो हिमालय जा रहे हो, कोई भंडारा थोड़ी करने जा रहे हैं, हम भी चलेंगे। इधर देखो दोस्तों, यहाँ पर अगर मैं देखूं तो सारे के सारे लेसन किसके अंदर हो जाएंगे, प्रिपेयर के, सारे के सारे प्रिपेयर किसके अंदर, डिवाइस के, डिवाइस का कुछ हिस्सा मशीन में, कुछ लेसन मशीन में है क्या, बोले कह नहीं सकते, कुछ मशीन प्रिपेयर में है क्या, नहीं कह नहीं सकते, सभी लेसन डिवाइस में है क्या, हाँ जी सही है, कुछ मशीन डिवाइस में है क्या, हाँ जी सही है। आंसर बोलो भाई कौन सा होगा, तीसरा और चौथा, यानी कि ए वाला हमारा करेक्ट आंसर है। चलो अगला क्वेश्चन लो, आ जाओ भाई आ जाओ फटाफट से आंसर। रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, पहले एक बार एक बार एक बार बताओ, अभी भी सोलह सौ लोग देख रहे हो, तेरह सौ लाइक करके बैठो, सच में चाहते हो कि हिमालय चले जाएं? जल्दी बोलो। देखो वो तैयार ही है, वो जा ही रहा है, मुझे बस जाना है, टिकट टिकट उसने कर ही लिया होगा। जल्दी बोलो फिर। देखो पंद्रह सौ लाइक अगर आपने नहीं किए तो मैं पक्का हिमालय चला ही जाऊंगा, पक्का मान के चलो, और कर दिए तो फिर मैं नहीं जाऊंगा फिर। अच्छा हमारी क्लास के स्टूडेंट कुछ भी को हैं बड़े इनोसेंट, क्यों सर मुझे भी चलना है हिमालय, एक कह रहा सर मुझे भूख लगी, एक कह रहा सर मेरी गर्लफ्रेंड मुझसे बात नहीं करती मैं क्या करूँ, एक कह रहा कोई, सब अपनी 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 मतलब दिल खोल के बोल ही देते हैं जो भी बोलना उनको पता है। चलो अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखो क्या बात है, यहाँ पर दोस्तों मैक्सिमम लोग नहीं चाहते कि मैं हिमालय जाऊं, सबने लाइक कर ही दिया उठा के। थैंक यू यार, थैंक यू सो मच, आपने बचा लिया, नहीं तो मैं सच में चला जाता। इस क्वेश्चन का लॉजिक आप में से 0.1% लोग भी लगा दो तो मैं मान जाऊंगा, 0.1% लोग भी लगा दें तो मैं मान जाऊंगा। जल्दी करो सभी लोग फटाफट से, 0.1%। <laughs> आप कहोगे अरे जाओ सर कहाँ लगे हो, लड्डू सा क्वेश्चन है। देखो भाई दोस्तों यहां पर अगर मैं देखूं इसको, फिर इसको, फिर इसको, फिर इसको, फिर इसको, ऑल्टरनेट में जा रहा है, दिख रहा है सबको। बोले क्या हो रहा है, देखो इसमें माइनस का पांच, ये कितना हो रहा है, माइनस का पांच ही तो है, हाँ। इसमें हो रहा है माइनस का छह, अट्ठावन से सात, इक्यावन से आठ, छह सात आठ, और उसके बाद नौ। तो दोस्तों यहां तक तो बात बन गई, लेकिन फिर आगे बेकार हो जाएगा, तो हमें देखना पड़ेगा ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला और ये वाला। चलिए देखते हैं क्या कर सकते हैं। बड़ा प्यारा सा क्वेश्चन है, ध्यान से देखना सभी लोग। पांच से सात, तो पांच दूनी दस, दस माइनस तीन यानी कि सात। सुनते जाना, सात दूनी चौदह, चौदह प्लस तीन यानी कि सत्रह, सत्रह दूनी चौंतीस, चौंतीस माइनस का तीन यानी कि इकतीस, इकतीस दूनी बासठ, बासठ प्लस तीन यानी कि पैंसठ। बात बन रही नहीं बन रही है? डबल करके plus minus three plus three. तो अब मुझे बताओ पैंसठ का डबल और माइनस का तीन, तो आंसर आना चाहिए 127 हमारा करेक्ट आंसर है। कितने लोगों का आंसर है भाई 127? बहुत बढ़िया भाई। चलो अगला क्वेश्चन लो दोस्तों, ये याद है ना सभी को, 30% का ऑफ का ऑफर आ गया है। अगर आप CHATUR10 का कोड यूज करके Unacademy पर कोई भी Subscription लेते हो 26 अगस्त के पहले, और अपनी जो क्लास है वो परसों यानी कि 25 अगस्त से बेसिक क्लास शुरू हो रही है, पूरा का पूरा सिलेबस हम पढ़ने वाले हैं उस क्लास में। चलो लड्डू वाला क्वेश्चन 10 सेकंड। और कल से आपकी 2 बजे सिटिंग अरेंजमेंट और पजल की क्लास शुरू हो रही है, जिसको भी पढ़ना है 2 बजे से कल आ जाओ, फ्री क्लास है। सिटिंग अरेंजमेंट और पजल group d के लिए पूरा का पूरा तैयार करा देंगे, सारे के सारे क्वेश्चन वहीं से फंसेंगे, आपको कुछ नहीं करना। और नहीं फंसे तो कम से कम आप कर तो लोगे एग्जाम में, ये वादा है अपना, ठीक है। तो कल आप आ जाओ 2 बजे, टेलीग्राम से लिंक उठा लेना हमारे टेलीग्राम पर आ जाओ। देखो भाई ये फिगर कहां देखेगा, नहीं बनेगा, नहीं बनेगा, ये बन जाएगा इधर से इधर, ऐसे और ऐसे, ऑप्शन नंबर 3 यानी कि सी। चलो अगला क्वेश्चन लो, सभी लोग फटाफट से आंसर जल्दी से उड़ाओ। देखो S R, S R, R के पहले एस डाल देते हैं, S R T, S R T, S R T U I P, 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 लो बन गया ये तो। तो आंसर क्या बनेगा, T S U R P T I. ऐसा कहां दिख रहा है भाई, टी ए की दिख रहा है, ऑप्शन नंबर ए। चलो अगला क्वेश्चन लो, आ जाओ भाई सभी लोग फटाफट से बताओ ध्यान से आंसर। और ये दोस्तों केवल एरो है, ठीक है, ये केवल एरो लगा है, एरो मतलब कि आपने अंदर की तरफ बंद कर दिया बस, और कुछ नहीं है।
देखो भाई समझना मेरी बात ध्यान से, ये वाला कागज भी आपने अंदर फोल्ड किया था, तो जब इसको वापस अनफोल्ड करोगे ऊपर की तरफ तो ये कुछ इस प्रकार बनेगा, बनेगा। और फिर दोस्तों ये तो ऊपर चला गया है ना, ये चला गया। अब यही चीज दोस्तों, ये जो लाइन है यही लाइन जाएगी, इस तरफ जाएगी, इधर जाएगी, होगी ऊपर भी जाएगा, तो यही चीज यहां भी फोल्ड होगा, ऐसे होगा। और यही पूरी चीज नीचे आएगी, तो एक फोल्ड यहां जाएगा और एक फोल्ड यहां आएगा। तो ऐसा आपको दिख रहा है ए में, यानी कि वन हमारा करेक्ट आंसर है। कुछ लोग बी आंसर लगा रहे हो बेटा, जो गलत आंसर। अगला क्वेश्चन, चलो ये दोस्तों आज का सबसे अतरंगी क्वेश्चन, सबसे अतरंगी क्वेश्चन है ये आज का सबसे अतरंगी क्वेश्चन। इसका लॉजिक अगर मैं आपको बताऊंगा तो आप भी कहोगे यार। सुखजिंदर सिंह गुरुजी एक क्लास सिलोजिज्म का भी करवा दियो, करवा दियो, पक्का करवा दियो। सिलोजिज्म की आप क्लास सर्च करना, सिलोजिज्म बाय आकाश सर, और बताते हुए बड़े ही गर्व हो रहा है मुझे, एक लाख से ऊपर लोग उस क्लास को देख चुके हैं। आप भी जाके देख लो, सबको मजा आ रहा है, आपको भी आएगा, ठीक है, जाके देख लो उस क्लास को, यूट्यूब पर पड़ी हुई है, तीन घंटे की क्लास है। इधर आ जाओ दोस्तों, टो का संबंध ये कैसे पता है? अगर टो के बीच में मैं एन डाल दूं तो ये बन जाता है टोन। सर मत पीटना, मैं बता रहा हूं। और अगर दोस्तों यहां पर भी मैं एन डाल दूं कहीं पर तो ये एक शब्द बन जाएगा लंग। क्या बन जाएगा? लंग्स, यानी कि एल यू एन जी। तो आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। तो एक ही ऑप्शन बन रहा है जो कि सही है। अब ये मत कहना सर ये कैसा। और दोस्तों आज का सबसे खतरनाक क्वेश्चन जिसको मैं सॉल्व करा के जाऊं तो कैसा रहेगा। और एक मैं आपसे परसों क्वेश्चन पूछा था इक्कीस तारीख को, याद है सभी को, कि वो अनार, एप्पल, पाइनएप्पल जाने क्या क्या वो ऑरेंज वाला क्वेश्चन था। गाइस उसका आंसर वन ट्वेंटी है, मैक्सिमम लोगों ने सही दिया, उसका आंसर वन ट्वेंटी था। आई थिंक ऑप्शन मिसप्रिंट था, one twenty is the correct answer उस वाले क्वेश्चन का, आपको याद आ गया होगा। ये आज का क्वेश्चन है, इसको आप यहीं करके जाओगे, फटाफट से बता दो अगर कर सकते हो तो। दोस्तों तीन गायक हैं, अरमान, अंकित, अमन, जिनकी इनकम जो है बारह नौ सात के रेशियो में दिया गया और उनका जो एक्सपेंडिचर है यानी खर्चा वो पंद्रह नौ आठ है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है reasoning के अंदर, मैथ्स का क्वेश्चन, एसएससी सीएचएसएल दो हज़ार इक्कीस अनुपात में है। यदि ये कौन गया, अश्वत्थ कहां से आ गया? अरे अश्वत्थ नहीं है, अरमान है, सॉरी अरमान, अश्वत्थ लिख दिया मैंने।
इसको कर दो अरमान, ठीक है, अरमान, ये अरमान है, अरमान, इसको भी अरमान कर लो फटाफट से। कोई इसको बताए तो बताओ जल्दी से। चलो अब बताओ भाई आंसर क्या होगा किसी का भी। देखो आंसर तो मेरे पास आ रहा है और वो है कुछ लोगों का पंद्रह अठारह ग्यारह। वेरी गुड, क्या बात है, सही है गलत है मुझे नहीं पता, लेकिन आ तो रहा है। लाइव बेटा क्लास का टाइम है दस बजे डेली। देखो कुछ लोगों का आंसर आ रहा है, दिव्या पांडे का भी आ रहा है पंद्रह अठारह और ग्यारह। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, पंद्रह अठारह ग्यारह, पंद्रह अठारह ग्यारह, पक्का कंफर्म। चलो अगर आप कह रहे हो उसका आंसर पंद्रह ग्यारह अठारह है तो एक काम करता हूं, इस क्वेश्चन को दोस्तों मैं कल पक्का सॉल्व कराऊं, क्योंकि आपको पता है लास्ट क्वेश्चन अपना होमवर्क वाला क्वेश्चन रहता है। अब ये पक्का नहीं है कि भाई इसका आंसर पंद्रह ग्यारह अठारह, मुझे नहीं पता, इसका आंसर कुछ भी हो सकता है। This is your homework question और इसको हम लोग कल करेंगे फॉर श्योर, पूरा सॉल्व कराऊंगा कैसे करना है। एक चीज मैं इसमें हिंट देके जाता हूं आपको, आपको पता है उसको इनकम बराबर क्या होता है? इनकम बराबर होता है एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग, ये इसकी हिंट है। यानी कि जो आप बचत करते हो और जो आप खर्च करते हो उसी को टोटल मिलाकर इनकम बोलते हैं। यहां पर सेविंग आपकी दी हुई है और इनकम और एक्सपेंडिचर का एक रेशियो दिया हुआ है। इक्वेशन मैंने आपको बता दी, अगर निकाल सकते हो तो निकाल के बता देना, ठीक है। चलिए तो इसको दोस्तों होमवर्क में देके जाते हैं। एक बार वीडियो को सभी लोग लाइक कर देना दिल से फटाफट से, और कल इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, देखेंगे आंसर क्या आ सकता है। और कल दोस्तों आपके लिए कुछ सरप्राइज होगा, ठीक है। कल आपके लिए कुछ सरप्राइज क्लास होगी, जिसको भी करना है कर सकता है। कल की क्लास सरप्राइज रहेगी, क्या रहेगा वो कल ही बताएंगे, आज नहीं बताएंगे। तो कल एक सरप्राइज क्लास होगी, बाकी कल देखते हैं। चलिए ये अपना टेलीग्राम है, आकाश चतुर्वेदी ऑफिशियल के नाम से रहेगा, सभी लोग ज्वाइन कर लेना। दो बजे जो सेटिंग अरेंजमेंट और पजल की क्लास होनी है उसका लिंक आपको इसी पे मिलेगा, तो प्लीज इसको ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी दोस्तों आपका नया बैच शुरू हो रहा है परसों से, यानी पच्चीस अगस्त से। तो अगर आप Subscription लेना चाहते हो तो CHATUR10 कोड यूज करके तीस परसेंट का डिस्काउंट अभी मिल रहा है। छब्बीस अगस्त तक लास्ट ऑफर है।
आप लोग ले सकते हो एक साल, दो साल या तीन, छह महीने जैसा भी लेना, बट मैं रिकमेंड करता हूँ एटलीस्ट छह महीना या एक साल तक का लो, जिससे आप सारे सब्जेक्ट आराम से पढ़ सको और अपनी तैयारी पूरी कर सको। जो टीचर्स अनअकैडमी पर हैं उनका तो कोर्स मिलेगा, बट जो टीचर दोस्तों अनअकैडमी पर नहीं भी हैं उनका भी कोर्स आपको अनअकैडमी पर मिल जाएगा, आप पढ़ सकते हो उनका कोर्स भी, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं दोस्तों आपसे कल फिर, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। खुश रहें, मजे से रहें, पढ़ते रहें दोस्तों। यूज करें कोड CHATUR10 Unacademy के किसी भी ऑफर के डिस्काउंट्स के लिए। बाकी वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। कल मिलते हैं दोस्तों, कमेंट्स में आंसर देना सभी लोग, क्या रहा आपका आंसर, और कल उसका आंसर शो करेंगे जिसका सही होगा, और कल इसका सोल्यूशन करेंगे, ठीक है। बाकी दोस्तों कल मिलते हैं दो बजे, ध्यान रखना दोपहर को सिटिंग अरेंजमेंट की क्लास होगी। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी को, thank you so much दोस्तों। खुश रहें, मजे से रहें और पढ़ते रहें। Sir ji L L I C assistant के लिए कहाँ से प्रिपेयर, उसके लिए बेटा आप सर्च कर लो आकाश चतुर्वेदी बैंक क्लासेस, क्योंकि बैंकिंग का सिलेबस आपका एल आई सी में काम आएगा, ठीक है। चलिए thank you so much, take care, bye, good night, जय हिंद, शुक्रिया।